स्वागत है आप सभी का BSE and NSE ADDA में। आइए हम लोग पहले एनालिसिस कर लेते हैं आज की अपनी इंट्राडे ट्रेड्स का और देखते हैं आज के जो हमारे दो स्टॉक थे उन्होंने कैसा परफॉर्म किया और उसके बाद देखेंगे कि कल के लिए मैंने किस स्टॉक को चुना है। आज का हमारा पहला स्टॉक एसबीआई कार्ड का था, इसे बाय करना था 845 पर और आपका पहला टारगेट 848 का, दूसरा टारगेट 855 का था। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह स्टॉक ओपन हुआ था 838 पर और इस स्टॉक ने हाई मारा 856.5 का। तो दोस्तों इस तरह से इस स्टॉक ने अपने बाय साइड के दोनों टारगेट को बहुत ही अच्छे से अचीव किया और एक बहुत अच्छी ट्रेड साबित हुई। उम्मीद करता हूं कि इस स्टॉक में आप सभी लोगों ने प्रॉफिट बुक किया होगा। और आज का हमारा दूसरा स्टॉक प्रेस्टीज का था, इसे बाय करना था 500 पर और पहला टारगेट 502 का, दूसरा टारगेट 505 का था और इसे शॉर्ट सेल करना था चार सौ पंचानवे पर। अब जैसा कि दोस्तों आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह स्टॉक ओपन हुआ था चार सौ अट्ठानवे पॉइंट आठ पर और इस स्टॉक ने हाई मारा चार सौ पाँच सौ चार पॉइंट पाँच का। तो दोस्तों इस तरह से यह स्टॉक अपने बाय साइड के पहले टारगेट को अचीव करता है और उसके बाद टारगेट टू के काफ़ी करीब तक चला जाता है। तो उम्मीद करता हूं कि जिसने इस स्टॉक में एंट्री ली होगी उसने टाइम पर एग्जिट कर लिया होगा, टारगेट वन का प्रॉफिट तो बुक ही कर लिया होगा जिसने भी इस स्टॉक में एंट्री ली होगी। और इस स्टॉक को शॉर्ट सेल करना था चार सौ पंचानवे पर, पहला टारगेट था आपका चार सौ बानवे, दूसरा टारगेट चार सौ अट्ठासी का। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह स्टॉक आज लो गया है चार सौ पिचासी पॉइंट नौ का, यानी कि दोस्तों इस स्टॉक ने अपने शॉर्ट सेल साइड के दोनों टारगेट को अचीव किया और एक बहुत अच्छी ट्रेड साबित हुई। इस स्टॉक का शॉर्ट सेल का दूसरा टारगेट था चार सौ अट्ठासी और इस स्टॉक ने आज लो मारा है चार सौ पिचासी का। तो एक बहुत अच्छी ट्रेड साबित हुई। बाय साइड और शॉर्ट सेल साइड दोनों साइड के टारगेट अचीव हुए हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों ने प्रॉफिट बुक किया होगा। आइए अब देख लेते हैं कि कल का हमारा कौन सा स्टॉक रहेगा। कल मैं ट्रेड डालूंगा chambl फर्टिलाइज़र में। आप चाहें तो अपनी इंट्राडे की ट्रेड भी इस स्टॉक में डाल सकते हैं। आप इसे बाय कर सकते हैं चार सौ तिहत्तर पर, पहला टारगेट चार सौ छिहत्तर का, दूसरा टारगेट चार सौ उन्यासी का। अगर यही गिरना शुरू होता है तो आप इसे शॉर्ट सेल कर सकते हैं चार सौ तिरसठ पर, पहला टारगेट चार सौ साठ का, दूसरा टारगेट चार सौ पचपन का और इस स्टॉक में आपका स्टॉप लॉस रहेगा फोर पॉइंट।
तो दोस्तों अच्छे से ट्रेड डालिए, intraday trading रूल्स को फॉलो करिए, प्रॉपर तैयार रहिए एंट्री लेने के लिए, यानी कि आपको पहले से पता होना चाहिए कि आपके पास फंड कितना है और उस फंड में आपको कितनी क्वांटिटी लेनी है। आप पहले से ये सब कैलकुलेट कर कर रखिए, रिस्क मैनेजमेंट को प्रॉपर कैलकुलेट करके रखिए कि आप कितने पॉइंट का स्टॉप लॉस लेने वाले हैं, कितनी क्वांटिटी लेने वाले हैं। उसके बाद इस सब को कहीं एक उस पर नोट कर लीजिए पेपर पर और सामने रख लीजिए अपनी स्क्रीन के या मोबाइल के, जिससे भी आप ट्रेड करते हैं, और प्रॉपर टाइम निकाल कर trading करिए। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो चलते फिरते trading मत करिए दोस्तों, टाइम हो तभी trading करिए, ऐसा नहीं कि आप बाइक चला रहे हैं और आपने ट्रेड डाल दी तो दोस्तों उसमें आपका लॉस हो सकता है। तो intraday trading रूल्स को फॉलो करिए, साढ़े नौ के आसपास कोशिश करिए एंट्री लेने की। मिनिमम प्रॉफिट सबसे पहले, स्टॉप लॉस को मेंटेन करिए, टारगेट जैसे जैसे अचीव होते जाएं अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करते रहिए। कुछ यही पॉइंट्स होते हैं जिनको ध्यान देंगे तो निश्चित तौर पर आप प्रॉफिट में रहेंगे। एंड ऑफ द मंथ या एंड ऑफ द वीक आप जब भी पीएल अपना कैलकुलेट करेंगे हमेशा ही प्रॉफिट में निकलेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दें और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने जीरोधा का लिंक दिया है, तो अगर अभी तक आपने अपना डीमैट अकाउंट नहीं खुलवाया तो उस पर क्लिक करके आप अपना डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हैं और नेक्स्ट डे से मेरे साथ trading एंड इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों आप सभी से कल फिर मुलाकात होगी इसी समय पर, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।